कोब्रा नाग के नेलकटर से दांत निकालने वाला सर्प मित्र हुआ गिरफ्तार। मुंबई एयरपोर्ट से कोकेन की तस्करी करने वाली विदेशी महिला हुई गिरफ्तार। पुरानी रंजिश के कारण दो युवकों पर जानलेवा हमला। कुत्तों को एसी में रखने के लिए उसने की 7 लाख की बिजलीचोरी। मैं rafique kamdar, Hindustani Reporter के एचआर तेज खबरों में आपका स्वागत है। आज की हमारी पहली एचआर तेज खबर नासिक के निफाड़ तालुका से है। निफाड़ तालुका में उगाव करके एक गांव है, वहां पर रहने वाले नाना लोखंडे नामक व्यक्ति के घर के पास एक कोब्रा नाग पाया गया। उसके बाद शिवाजी साबले नामक सर्प मित्र ने आकर के इस नाग को पकड़ा। वहीं कोब्रा नाग पकड़ने के दौरान शिवाजी साबले ने उसे पहले लकड़ी से मारपीट की और उसके बाद पकड़ा तो पकड़ने के बाद नेलकटर से उसके दांत निकाले। शिवाजी साबले जब इस कोब्रा नाग के नेलकटर से दांत निकाल रहा था तो कुछ स्थानीय लोगों ने इसका वीडियो बना लिया। वीडियो जब सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हुआ तो इसका संज्ञान वन विभाग ने लिया। आखिरकार वन विभाग के अधिकारियों ने इस मामले में शिवाजी साबले के खिलाफ अपराध दर्ज करते हुए उसको उसके गांव खेड़े से गिरफ्तार कर लिया। कैसा शिवाजी साबले कोब्रा नाग के दांत निकाल रहा था नेलकटर से, वो वीडियो हम आपको बता रहे हैं।
पाहिलं का? कसा आहे पाहिलं?
हमारी दूसरी खबर मुंबई से है। डीआरआई की मुंबई यूनिट ने डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस की मुंबई शाखा ने शुक्रवार को मुंबई एयरपोर्ट पे एक बोलिवियन महिला को गिरफ्तार किया है। इस महिला के पेट और गुप्तांग से लगभग 13 कंडोम में रखी गई 312 ग्राम कोकेन जब्त की गई है। डीआरआई की यूनिट को सूचना मिली थी कि एक विदेशी महिला कोकेन की तस्करी हवाई जहाज के जरिए करने वाली है। उस आधार पर सबसे पहले गैजेटेड ऑफिसर की मौजूदगी में इस महिला को डीआरआई की यूनिट ने हिरासत में लिया। उसके बाद उसके सामान की और उसकी तलाशी ली गई, मगर तलाशी में कुछ भी नहीं पाया गया। उसके बाद कोर्ट के ऑर्डर पर डीआरआई की यूनिट ने इस महिला के मेडिकल टेस्ट कराए सर जे जे अस्पताल में, साथ ही उसके एक्सरे कराए गए। एक्सरे कराने के बाद पाया गया कि उसके पेट में कंडोम में जो है 11 कंडोम में जो है कोकेन रखी हुई है। और उसके अलावा जब ये खुलासा हुआ तो इस बोलिवियन महिला जिसका नाम रिबेरिया एनेस डेलिसिया है, तो रिबेरिया एनेस डेलिसिया ने पूछताछ के दौरान कबूला कि उसने 13 कंडोम में भरे हुए पैकेट थे कोकेन के, जिसमें से 11 उसने निगल करके अपने पेट में रखे थे। वहीं 2 कंडोम के पैकेट कोकेन से भरे उसने अपनी गुप्तांग में छुपाए थे। कौन है डेलिसिया और कैसे उसने कोकेन छुपा रखी थी, उसकी तस्वीरें हम आपको बता रहे हैं। डीआरआई की यूनिट को शक है कि ये नाइजीरियन और मैक्सिकन, मैक्सिकन ड्रग्स तस्करी का पूरा कर्टेल है, पूरा रैकेट है, जिसके आगे की जांच जो है वो डीआरआई यूनिट कर रही है। हमारी तीसरी खबर पिंपरी चिंचवड़ पुलिस आयुक्तालय से है। पिंपरी चिंचवड़ पुलिस आयुक्तालय में देहू रोड पर एक होटल में दो दोस्त खाना खाने के लिए बैठे हुए थे। उसी दौरान पुरानी रंजिश के चलते आके एक टोली ने इन्हें होटल से बाहर घसीट कर ले जाकर मारपीट की। मारपीट के दौरान इनमें से एक युवक पर तलवार से वार भी किए गए। प्रशांत भालेकर ऐसा इस युवक का नाम है। ये अपने दोस्त के साथ जो है देहू रोड परिसर के ही विकास नगर में एक होटल में नाश्ता करने के लिए बैठा हुआ था। उसी दौरान जो है प्रशांत, रोहित ओव्हाड़, डैनी तांदले और उसके अन्य साथियों ने प्रशांत और उसके दोस्त को बाहर घसीट कर ले गए और वहां उनके साथ में भयानक मारपीट की और तलवार के वार किए। पूरा मामला सीसीटीवी में कैद हुआ है। वहीं सीसीटीवी के आधार पर जांच आगे बढ़ाते हुए स्थानीय पुलिस ने सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। यह घटना 6 मार्च को हुई थी देहू रोड पर, जो कि इसी होटल के सीसीटीवी में कैद हो गई। हमारी चौथी खबर नवी मुंबई के नेरुल से है। नेरुल के सेक्टर एक में ट्विन लैंड टावर है। यहाँ पर पांचवी मंजिल पर रहने वाले एक पॉश व्यक्ति ने टू बी एच के फ्लैट है, दो फ्लैट है जिन्हें कंबाइन किया गया, जिसमें से एक फ्लैट में उसने अपने तीन विदेशी कुत्ते रखे थे। इन तीन विदेशी कुत्तों को चौबीसों घंटे एसी में रखने के लिए उसने लगभग तीन लाख चौवालीस हजार से भी ज्यादा यूनिट की बिजलीचोरी की। इसके बारे में जब नेरुल डिवीजन के एमएसईडीसीएल के अधिकारियों को सूचना मिली, उन्होंने जाकर के पूरी जांच की। जांच की तो पाया गया कि किस तरीके से बिजलीचोरी की जा रही है। एमएसईडीसीएल के मेन पावर सप्लाई में ही, पावर सप्लाई लाइन में ही कनेक्शन जोड़ करके इस व्यक्ति द्वारा ये बिजलीचोरी की जा रही थी। लगभग तीन लाख चौवालीस हजार से ज्यादा यूनिट की जो बिजलीचोरी थी उस पर इलेक्ट्रिक थेफ्ट एक्ट की सेक्शन 135 के तहत अधिकारियों ने इस व्यक्ति पर सात लाख बाईस हजार का जुर्माना भरा। वहीं व्यक्ति ने तुरंत ये जुर्माना अदा किया। ये एक व्यापारी है और हाईफाई कॉलोनी पाम बीच के परिसर में है ये ट्विन लैंड बिल्डिंग की, और इतनी बड़ी चोरी पहली बार पकड़ी गई है इस परिसर में। वहीं दक्ष नागरिकों द्वारा यानी जागरूक नागरिकों द्वारा इसकी सूचना दी गई थी, जिसके आधार पर यह छापामारी की गई। जबकि बिजनेसमैन ने यह स्वीकारा कि तीनों कुत्तों से उसे बेहद प्यार है। तीनों विदेशी लैब्राडोर, गोल्डन रिट्रीवर और बेगेल प्रजाति के ये कुत्ते हैं जिन्हें हमेशा ठंडा मौसम लगता है और यहाँ का तापमान ज़्यादा होने की वजह से उन्हें एक कमरे में रख करके चौबीसों घंटे एसी चालू रखा जाता था। ये थी आज की हमारी एचआर तेज खबरें। जल्दी हाजिर होंगे हम अपनी अगली एचआर तेज खबरों के साथ।